चना एक खादिपदार्थ होता है इसे अर्बेंजो बीन नाम से भी जाना जाता है यह लिग्म यानिके फलियां परिवार से आता है इसे दुनिया बर में उगाया जाता है भारत में इसका उत्पादन सबसे ज्यादा माना जाता है यह कार्बोहजरेट, प्रोटीन, फाइबर विटामिन B से ही बहुत सारे पोसक्तादों का एक अच्छा इस्त्रोथ होता है अब बात कर लेते हैं चने के फाइदे के बारे में चने के फाइदे सिर्फ पेट भरने तक सीमित नहीं है बलकि यह शरीर की तकलीफों में लाबदायक सावित होता है यह आपकी स्वास्ते में बहुत अच्छा काम करता है जैसे की बलड सुगर पाचन तंदर में वजन कम करने के लिए कैंसर रोगयों के लिए बहुत प्रत्ष्ण में बहुत ज़्यादा सहायक माना जाता है महिलाव में हार्मोन को निंतरित दर्थ सूजन से रहात देता Senka एक बहुत अच्छा स्तरोथ माना जाता है को होता है दिमाग के लिए काफी फाइदेमन जाता है जूर्या ओर एजिंग के लिए दूस्त अब बात कर लेते हैं शरीर में शरक्रा को नियंतरित करने के लिए चने के बहुत सारे फाइदे होते हैं क्योंकि चना शरीर में अत्रिक्त ब्लेड शुगर को दबाने का काम करता है दरसल मदूमे का एक कारण अधिक भूग लगना भी है और चना भूग को कम करने में आपकी सहता करता है पाचन स्वास्ते के लिए भी चना बहुत ज़्यादा फाइदे मन माना जाता है इसमें फाइबर की मात्रा अधिक होती है इसलिए चना पेट संबंदी समस्याव जैसे गैस की परिशानी, कब्ज की शिकायत, डाइरिया की समस्या, मल त्याग करने में आसानी और बहुत सारे फाइदे देशे के साथ कते हैं मोटा पे से प्रिशान लोग चने का सेवन कर सकते हैं, जैसे की हमने बताया है कि गलासेलिक इंडेक्स कम होता है और अत्यदिक को नियंदिर्द करने में वजन गठाने में साहता करता है चना फाइबर और प्रोटीन से भी सम्रत होता है तो वजन कम करने में महत्वकून बहुत ज़्यादा भूमे का निवाता है हिर्दी के लिए भी चना खाने के फायदे बहुत सारे हैं चना टोटल कोलिस्टोल और LDL यानी खराब कोलिस्टोल के इस तरफ में सुधार ला सकता है आँखों के लिए भी चना के फायदे देखी जा सकते हैं बता दे की चना विटामिन सी और बीटा के रोटीन नामक ततों में सम्रत होता है वही एस रिलेड़ आई डेजीज स्टेडी में पाया गया है बीटा के रोटन बड़ती उमर के साथ आँखों की रोशनी कम करने के जोकिन को कम कर सकता है हड्यों के लिए काब लिचने के फायदे देखे जा सकते हैं एस्ट्रोजन की कमी के कारण होने वाले आश्टी पर रिससियानी हड्यों में कमजोरी होने की समस्या अंकुरिस चना में बहुत ज़्यादा अर्क मौज़द होता है चना की और शिद्य गुन एनिमे जैसी कहा तक विमारी से भी बचा सकता है दरसल एनिमे के सबसे मुख्या कारण शरीर में आर्नी की कमी माना जाता है ऐसे में चने के सेवन से आर्नी की कमी को पूरा कर एनिमे की समस्या से निजाद पाई जा सकती है गर्बवती मेलाओ की बात करें तो चने के अंदर फॉलेट का मुझूद होना यहें एक आवस्यक विटामिन भी है और मा और भ्रूं दोनों को सास्ते के लिए बहुत ज़रूरी माना जाता है गर्बवस्ता से पहले और गर्बवस्ता के दोरान परियाप्त फॉलिक एसिड बच्चे के मस्तिस्क या रीड के हटी से चुड़े जन्म दोसों को रोकने में आपकी मत करता है महिलावे होने वाले हर्मोन को नियंतिर्द करने के लिए भी चना खाने का फायदा मिल सकता है दरसल चना एंटियोक्सिडेंट्स गुणों से समरध होता है इसका यह गुम रजोनी वर्ति यानि उम्र बढ़ाने के सासाथ पर जिनन हर्मोन में गिरावट और रजोनी वर्ति के बाद नकरात्मक लक्सणों को दूर करने का एक प्राकर्तिक तरीका माना जाता है दर्दवे सूजन में भी बीगे चने खाने के बहुत सारे फायदे देखे जा सकते हैं क्योंकि हाप्य कैलोरिक डाइट यानि के कम कैलोरी युक्त आहर के साथ चना दर्दवे सूजन को भी कम कर सकता है इसके अलावा सूजन संबंदी समस्या में काबली चना खाने के बहुत सारे फायदे देखे गए हैं चना एक प्रोटिन का अच्छा स्तिरुत माना जाता है 100 ग्राम चने में लगवग 8.86 ग्राम प्रोटिन हुजिद होता है प्रोटिन हमारे शरीड के लिए एक बहुत जरूरी पोसक्तत्व है ये हंटी मासपेस योग और इसकिन को बनाने के में महत्तोकुन भूमिका निबाता है तरसल प्रोटिन हमारे शरीड में फेट या फिर कार्बो हैट्रेट के रूप में चमा नहीं होता इसमें केलशियम, मेगनेशियम, मेगनेज, जिंक, आयरेन, विटामिन भी, विटामिन ए मुझूद होते हैं आयरेन एनिमे जैसी समस्या को ठीक कर सकता है दिवा के लिए अंकुरिस चने के फायदे देखी जा सकते हैं क्योंकि चने में मुझूद लियूटिन और अनिये फाइडोनियोट्रियेट्स सग्यानात्मक कानने में सुधार करते हैं इसकिन के लिए भी चने के फायदे बहुत सारे देखे जा सकते हैं क्योंकि मेगनेश जुर्यों को हटा कर एजिंग के परभाव को कम कर सकता है उसमें भी चना बहुत स्यादा काम करता है चने को रूरात को भी वोगर सुबह खाली पेट खाना चाहिए चना किसमिस बादाम इन्हें आपस में मिलाकर सुबह खाली पेट खाएं जिससे आपकी सेक्स मस्या भी ठीक हो जाती है दोस्तों किसी भी चीजिक स्तमल करने से पेले निचिकत से किसला अवस्य ले जिसने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल सब्सक्राइब कर ले लाइक करना न भूले धन्यवाद